Get up together फैंस को इदी देने वाले शारुक खान इस बार इद नहीं मना पाएंगे शारुक खान फिलाल फिल्म जीरो की शूटिंग के इडिये लॉस एंजलस में बिजी है हर साल इद के मौके पर लाखों फैंस मननत के बाहर आते हैं और उन्हें इद की बथाई देते हैं सास के बारे में बात नहीं करती सोनम सोनम ने कहा वो अपनी सास से बहुत फ्रैंक है उनके बारे में जारा चर्चा ना करने पर सोनम ने कहा कि उनके सस्वराल बाले अपनी नीजी जिंदिकी को नीजी ही रखना चाते हैं वैं बॉलिवूड से नहीं जुड़े हैं इसलिए वैं उनके बारे में कोई बात नहीं करती अमिता आप देंगे करोरों की मदद अमिता बच्चे ने कुल दो करोर रुपे की मदद का फैस्ता किया है एक करोर रुपे वैवीर गती को प्राथ हुए सैनिको के परिवार के लिए और एक करोर रुपे उन किसानों के लिए जो कर्ज के बोज के तले दबे हैं सल्मान खान प्रोडक्शन की फिल्म नवरात्री का टीजर रिलीज हो गया है करीना ने आपला मानुस के हिंदी रिमेक का हिस्सा बनने से इंगार कर दिया है, फिल्म के निर्माता सुनाक्षी सिन्हा से बात कर रहे हैं, सुनाक्षी को फिल्म की स्क्रिप्ट काफी पसंद आई है, जल्दी फिल्म के निर्माता इसका आधिकारिक एलान भी कर देंगे करन की माने तो अगर ये दोनों अपने रिलेशन्शिप को फिल्म की रिलीज के आसपास एक्सपोस करेंगे तो इसका फायदा फिल्म को मिलेगा इस वज़े से करन ने आलिया और रणबीर को साथ में एड साइन करने से मना किया है राट से शुरू होता था रणबीर का मेकप रणबीर ने बताया कि संजु का लुक लेने के लिए राट के तीन बज़े उनका मेकप शुरू हो जाता था ये करीब साथ या आट बज़े तक चलता था इसके लिए वे दो बज़े घर से निकल जाते थे इसका मतलब संजू की पूरी शूटिंग के दोरान रंबीर केवल 4-5 गंटे सो है पिल्म देखने से पहले आमिर का रियक्शन आमिर खान ने ट्विट कर कहा हाई सल्मान मैंने अभी तुम्हारी फिल्म नहीं देखी लेकिन मुझे और मेरे परिवार को रेस्ती बहुत पसंद आएगी आपको पर्सनली और प्रोफेशनली बहुत प्यार फिल्म ब्लॉक पस्टर होने वाली हो और कई रिकॉर्ड तोड़ प्रिया गया है शारुख खान ने जीरो के सपने को साकार करने के लिए सल्मान खान को शुक्रिय अदा किया शारुख ने ट्विट खार कर रोफेट कर कहा भाई सल्मां छावेड ज़ाफरी रेट चिली ज VFX और आनन्द एल्राय को जीरो सपना पूरा करने के लिए धन्यवाद संजे रिलीज के बाद देखेंगे संजू संजे दत के लिए उनकी बायोपिक फिल्म संजू की कोई स्पेशल स्क्रीनिंग नहीं होगी संजे नहीं चाहते कि वो रिलीज से पहले इस फिल्म को देखें ये फिल्म 39 जून को रिलीज होने जा रही है प्रियांका की खिलाफ ट्विट कर कमेंट करने वाले दुबाई के एक फाइफ स्टार होटल के रसोईयों को नौकरी से निकाल दिया गया है दुबाई की JW Marriott होटल में शेफ का काम करने वाले अतुल कोचर को होटल प्रशासन ने बाहर का रास्ता दिखा दिया है जुरासिक वर्ट फॉलन का जबर्दस कलेक्शन जुरासिक वर्ट फॉलन किंग्डम ने भारती बॉक्स ओफिस और पहले हफ्ते में 55 करोड रुपे की कमाई की इस फिल्म ने 2015 के जुरासिक वर्ट द्वारा बनाया गया रिकॉर्ड भी तोड़ दिया इस फिल्म देश में पहले सब्ता में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली पांचवे फिल्म बन गई है इस को ट्रेंड सिंडिया के मुताबिक आल्या भट पूरे सौंगों के साथ मोस्ट एंगेजिंग एक्ट्रस ओन ट्विटर बन गई है इस लिस्ट में अनुष्का शर्मा दूसरे दीपिका पाधकोंट तीसरे जैकलिन चौथिय और प्र्यांका पांचवे स्थान पर है शो मर्यम खान रिपोर्टिंग लाइव में जल्दी तिसका चोपरा नजर आने वाली है दिल्चस बात ये है कि उनकी भूमिका आमिर खान के तायर जमीर पर वाली होगी तिसका मर्यम के स्कूल में आर्ट टीचर के रूप में नजर आएंगी भोच्पूरी फिल्म संकी दरोगा रवी किशन के फिल्म संकी दरोगा का टीजर रिलीस किया जा चुका है ये फिल्म महिलाओं पर हो रहे है अत्याचारों पर केंदरी थे और फिल्म का मुखी केंदर बलादकार है और इसे खत्प करने के लिए एक संकी दरोगा के रूप में रवी किशन को एक जलाद के अफ़तार में दिखाया जाएगा बिग बॉस विनर मनवीर गुर्जर 31 साल के हो गये बर्थरे सेलिब्रेट करने मनवीर एक ओल्ड एज हो पहुंचे यहाँ उन्होंने बुजर्ग महिलाओं और अनात बच्चों के साथ अपना बर्थरे सेलिब्रेशन किया मनवीर ने यही पर बर्थरे के काटा और अपनी खुशियां इनके साथ शेयर की मायापुरी न्यूस डिल में इतना ही कल फिर हाजिर होंगे देखते रहिए मायापुरी कट